नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला और आप देख रहे हैं Digital Advice. शाम के साढ़े सात बज चुके हैं और समय हो गया है CCC Paper Analysis का। आज हम कुछ क्वेश्चंस की बात करेंगे जो आज के अलग-अलग शिफ्ट्स में आए हैं। तो सबसे पहले मैं सेशन को स्टार्ट करने से पहले thank you बोलना चाहूंगा दिलजीत आलूवालिया जी का और आकाश सिंह का, जिन्होंने आज के क्वेश्चंस भेजे हैं। तो आप दोनों लोगों का बहुत बहुत thank you. इसके अलावा और भी स्टूडेंट्स ने क्वेश्चन भेजे हैं, तो अभी मैं सबको तो ऐड नहीं कर पा रहा हूं। जो क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट लगे वो मैंने क्या कर लिए, ऐड कर लिए हैं। दो तीन चीजें मैं आपको और बता दूं। आज का जो Paper Analysis की बात करें तो 50 टू 60 ट्रू एंड फॉल्स आ रहे हैं, रिमेनिंग मल्टीपल चॉइस एमसीक्यू आ रहे हैं। क्लियर है? तो दिमाग में कल जिनका पेपर है बना के जाइएगा कि आपको सिनेरियो बिल्कुल मिल सकता है कि 50 टू 60 ट्रू एंड फॉल्स और बचे हुए एमसीक्यू, और इसका उल्टा भी संभव है। क्लियर है कि हो सकता है आपको 80 से 90 एमसीक्यू मिल जाए और सिर्फ 10 टू 5 6 के आपको मिल जाए, ट्रू एंड फॉल्स मिल जाए। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं आज के क्वेश्चंस। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे CCC से रिलेटेड जो भी अपडेट आएगी, एडमिट कार्ड, रिजल्ट, सर्टिफिकेट, वो सारी अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो आज भेजा है भाई दिलजीत जी ने। तो ये तो रहे उनकी इमेजेस जो लोगों ने भेजा था। क्लियर है? तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। कंप्यूटर हैक करना नेटिक्वेट के अंतर्गत आता है। ए ऑप्शन है फॉल्स, बी ऑप्शन है ट्रू। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड्स हैं, साफ टाइमिंग दूंगा। जी हाँ, टाइम अप हो चुका है। राइट आंसर होगा ये होगा फॉल्स। समझिएगा नेटिक्वेट के बारे में मैं थोड़ा सा बता दे रहा हूं। Internet पर नेटिक्वेट का मतलब क्या होता है कि जब भी आप Internet यूज करेंगे, नियमों का पालन करेंगे। नियमों का पालन करने का मतलब है कि आप जो इंफॉर्मेशन डालेंगे वो सही डालेंगे, कोई गलत प्रकार की इंफॉर्मेशन वहां पर या कोई वीडियो या पिक्चर कोई ऐसी अपलोड नहीं करेंगे, ठीक है। और ईमेल में भी नेटिक्वेट होता है, जब आप मेल भेज रहे होंगे तो वहां पे भी आप सब्जेक्ट्स अच्छा लिखेंगे, ठीक है, सही शब्दों का यूज करेंगे, क्लियर है। और ईमेल की बॉडी में भी सही शब्दों का यूज करेंगे, क्लियर है। Netiquette simple manner and etiquette आता है, जैसे क्लास में मैनर एंड एटिकेट होता है वैसा ही Internet पे क्या होता है, नेटिक्वेट होता है। तो जी हाँ, हैकिंग नेटिक्वेट के अंतर्गत नहीं आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, Libre Office में न्यू डॉक्यूमेंट की शॉर्टकट की क्या होती है? A option control plus O, B option control plus S, C option control plus N, D option control plus T. तो जी हाँ, इसका जो राइट आंसर होगा सी होगा, कंट्रोल प्लस एन। और याद रखिएगा ये यूनिवर्सल की है। यूनिवर्सल कहने का मतलब ये है कि आप notepad, WordPad, paint, MS Office, Libre Office, clear है, कहीं पे भी हो, यदि आपको नई फाइल या नया डॉक्यूमेंट ओपन करना है तो आप क्या प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस एन। और जैसे ही आप कंट्रोल प्लस एन प्रेस करेंगे आपका नया डॉक्यूमेंट ओपन होकर आ जाएगा। Next question number third, IP version 4 कितने बिट का होता है? A option 32 bit, B option 64 bit, C option 32 bit, D option 256 bit. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। कमेंट या चैट में आंसर देते रहिए, ठीक है, बहुत ज्यादा मैं टाइम नहीं दूंगा, रैपिड ही करेंगे इसको। तो जी हाँ, ये बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। तो जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा 32 बिट। याद रखना आईपी वर्जन 4 कितने बिट का होता है, 32 बिट। साथ ही साथ मैं दो तीन चीजें और बता दूं, हो सकता है कल के एग्जाम में आपके पूछ लें। तो आईपी वर्जन, आईपी का फुल फॉर्म Internet प्रोटोकॉल। कितने प्रकार के एड्रेस होते हैं? दो प्रकार के, आईपी वर्जन 4 और आईपी वर्जन 6। आईपी वर्जन 4 जो होता है 32 बिट का होता है, आईपी वर्जन 6 128 बिट का होता है। एक पॉइंट और याद रखना, आईपी वर्जन 4 डेसिमल नंबर में लिखा जाता है, जबकि आईपी वर्जन 6 हेक्साडेसिमल नंबर में लिखा जाता है। बेसिकली दो पॉइंट जरूर याद रखना, IP version 4 32 bit, IP version 6 128 bit का होता है। नेक्स्ट, ये भी क्वेश्चन आज के एग्जाम में आया था। ULSI stands for A option ultra large scale integration, B option unlimited large scale integration, C option united large scale integration, D option none of the above. तो जी हाँ, इसमें जो राइट आंसर आपका होगा वो ए होगा, अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। याद रखना, पूछा गया था आज, कल में भी चांसेस रिपीट हो जाए। ULSI ultra large scale integration, clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, 50 रुपीज का नोट फ्लूसेंट ब्लू है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और ये कल भी क्वेश्चन आया था और आज भी आया है। गुड, तो जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा बिल्कुल जी हाँ ट्रू होगा, आप लोगों ने देखा भी होगा। ध्यान रखना 50 रुपीज नोट का जो कलर होता है वो फ्लूसेंट ब्लू होता है। Next question number 6, browser extension browser की क्षमता को बढ़ाता है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। कमेंट या चैट में आंसर बताते रहिए लगातार। तो जी हाँ, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ट्रू होगा।
ब्राउजर में जब हम एक्सटेंशन जोड़ देते हैं तो ब्राउजर की क्षमता इंक्रीज हो जाती है, तो जी हां बिल्कुल ये क्या होगा, ट्रू होगा। क्लियर है। और एक्सटेंशन जोड़ते ही कब है, जब हमें किसी स्पेसिफिक काम को करना होता है। क्लियर है, और वो काम ब्राउजर द्वारा नहीं हो पा रहा है तो हम एक्सटेंशन जोड़ देते हैं, या दूसरे शब्दों में उसे प्लगइन बोलते हैं, ठीक है, जोड़ देते हैं, एक्सटेंशन या प्लगइन, ठीक है। दोनों के ही जोड़ने पर क्या होता है, ब्राउजर की कैपेसिटी बढ़ जाती है, मतलब क्षमता क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, जस्टिफाई की शॉर्टकट की क्या होती है? A option control plus K, B option control plus E, C option control plus J, D option control plus R. तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये, आज पूछा गया था जो, तो इसका राइट आंसर होगा कंट्रोल प्लस जे। याद रखिएगा जस्टिफाई की शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस जे है, और ये भी यूनिवर्सल है, चाहे वर्ड पैड ले लीजिए, एमएस ऑफिस ले लीजिए, Libre Office ले लीजिए, जहां पे भी आप कंट्रोल प्लस जे करेंगे तो जस्टिफाई अलाइनमेंट हो जाएगा। एक क्वेश्चन मैं यहां पे और बता दे रहा हूं जो पूछा गया आपके बार बहुत बार एग्जाम में, कैलसी में जस्टिफाई अलाइनमेंट नहीं होता, ये पॉइंट याद रखना, कैलसी में जस्टिफाई अलाइनमेंट नहीं होता है, आ सकता है आपके एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, रोम को केवल पढ़ा जा सकता है। ए ऑप्शन है फॉल्स, बी ऑप्शन है ट्रू, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। कमेंट या चैट में आंसर बताते रहिए। तो रोम का मैं कुछ बार तब तक बता देता हूं, तब तक आप आंसर करिए चैट में। रोम आ, रोम मतलब रीड ओनली मेमोरी, क्लियर है। कितने टाइप की होती है? थ्री टाइप की होती है। P ROM programmable read only memory, clear है। Second type EP ROM, erasable programmable read only memory. Third type होता है EEP ROM, electrically erasable programmable read only memory, ठीक है। और रोम कैसी मेमोरी है, सिर्फ लिख सकते हैं, हरदम क्या की जाती है, रीड की जाती है। तो मतलब यहां पर क्या होगा, जी हां इसका राइट आंसर ट्रू होगा। रोम को केवल पढ़ा जा सकता है, बार बार मॉडिफिकेशन अलाउ नहीं है, इसलिए क्या होगा, ट्रू होगा। Next question number nine, Libre Office Calc में चार्ट बनाते समय वैल्यू की जरूरत होती है। अच्छा क्वेश्चन आया था, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया भैया लाइक कर दो, कंजूसी नहीं, ठीक है। तो जी हां इसका जो राइट आंसर होगा फॉल्स होगा। वैल्यू की जरूरत नहीं होती है। आप Libre Office में मान लीजिए आप क्या कर रहे हैं, चार्ट बना रहे हैं, तो जरूरी नहीं आप वैल्यू लिखो, आप चार्ट पहले बना सकते हो, बाद में वैल्यू इंसर्ट कर सकते हो, ऐसा भी संभव है। क्लियर है। आपने क्या किया, चार्ट पहले बना लिया और वैल्यू बाद में इंसर्ट कर दी, चलेगा। मतलब आप एक भी वैल्यू ना लिखी हो फिर भी आप चार्ट बना सकते हो। और इन्होंने क्या बोला है, चार्ट बनाने के लिए वैल्यू की जरूरत होती है, इसलिए क्या होगा, फॉल्स होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, GPL stands for A option general public licence, B option genuine public licence, C option graphical public licence, D option none of the above. ये भी अच्छा क्वेश्चन है और ये लाइनक्स से रिलेटेड है और इसका जो राइट आंसर होगा जनरल पब्लिक लाइसेंस। समझिएगा, जीपीएल का मतलब होता है जो सॉफ्टवेयर्स ओपन सोर्स और फ्री मिलते हैं वो किस लाइसेंस के अंतर्गत मिलते हैं, जीपीएल के थ्रू, जनरल पब्लिक लाइसेंस। मतलब क्या है, इसको कोई भी सॉफ्टवेयर क्या कर सकता है, जिसके पास है डाउनलोड कर सकता है, किसी दूसरे को डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकता है। क्लियर है? तो लाइनक्स किसके अंतर्गत आता है, जीपीएल के अंतर्गत आता है, general public licence. Next question number 11, AEPS में ई का क्या मतलब होता है? A option enabled, B option encrypted, C option impress, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। 5 सेकेंड्स हैं, कमेंट या चैट में आंसर बता सकते हैं। गुड, कुछ लोगों का राइट आंसर आ चुका है, गुड, बढ़िया। तो जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा एईपीएस में ई का मतलब इनेबल्ड होता है। एईपीएस में ई का मतलब क्या होता है, इनेबल्ड होता है। और एईपीएस का full form Aadhaar enabled payment system. Clear है? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, प्रेजेंटेशन बनाकर उसे कहां शेयर कर सकते हैं? A option internet, B option YouTube, C option website, D option all of the above. अच्छा क्वेश्चन है, तो जी हां, इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव। समझिएगा, Internet पे भी हम शेयर कर सकते हैं और यूट्यूब पे भी शेयर कर सकते हैं। अब यूट्यूब पे कैसे शेयर करेंगे जरा समझिएगा। यूट्यूब पर हम अपनी प्रेजेंटेशन का लिंक दे सकते हैं, ठीक है। कैसे देंगे जरा वो भी मैं समझा रहा हूं। मान लीजिए मैंने गूगल ड्राइव पर अपनी प्रेजेंटेशन को अपलोड कर दिया और जो लिंक क्रिएट हुआ उस लिंक को मैंने यूट्यूब में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया। तो मतलब कोई भी व्यक्ति क्या कर सकता है, उस प्रेजेंटेशन को डाउनलोड कर सकता है। क्यों? क्योंकि मैंने उसको शेयर कर दिया है, ठीक है। तो मतलब यूट्यूब पे भी शेयर कर सकते हैं, Internet पे भी शेयर कर सकते हैं और वेबसाइट पे भी जो प्रेजेंटेशन इंप्रेस या पावर पॉइंट में बनाई है उसको शेयर कर सकते हैं। तो यहां पर हमारा ऑप्शन क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव। साथ ही साथ एक बात मैं यहां पे और भी बता दूं, आप ईमेल पे भी क्या कर सकते हैं, प्रेजेंटेशन को शेयर कर सकते हैं। मतलब ये कहना चाह रहा हूं कि आप एज अ अटैचमेंट आप प्रेजेंटेशन को ईमेल के द्वारा भेज सकते हैं। ध्यान रखना, राइटर का डॉक्यूमेंट, कैल्सी का डॉक्यूमेंट, इंप्रेस का डॉक्यूमेंट, ड्रा का, जो भी है, चारों में जो कुछ भी आप क्रिएट करोगे वो आप क्या कर सकते हो, भेज सकते हो ईमेल के माध्यम से भी, वहां पे भी शेयर कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, स्पीच रिकॉग्नाइजर किसका उदाहरण है? A option input device, B option output device, C option network device, D option none of the above. कुछ ऐसा ही क्वेश्चन आया था, दिलजीत जी क्लियर तो पूरा नहीं बता पाए थे, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया था भाई, यहां पर राइट आंसर क्या होगा, इनपुट डिवाइस होगा। स्पीच रिकॉग्नाइजर मतलब क्या है भाई, हम लोग बोलते हैं ना तो इनपुट जाता है तब वो रिकॉग्नाइज करता है ना, तो वो क्या हो जाएगा, इनपुट डिवाइस होगा, ठीक है। हमारे मोबाइल्स में भी आता है और वो किसके आधार पर काम करता है, माइक्रोफोन। वो नाम स्पीच रिकॉग्नाइजर है, ठीक है, वो सॉफ्टवेयर होता है और किसकी मदद से इनपुट लेता है, माइक्रोफोन की मदद से, मतलब वो क्या हो गया, इनपुट डिवाइस है, ठीक है। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा, ए होगा, इनपुट डिवाइस। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, कंप्यूटर की हार्ड डिस्क के वॉल्यूम का स्टेटस में नोटिफिकेशन में दिखाई देता है। तो जी हां बताइएगा, फॉल्स होगा ट्रू। मतलब यहां पर यह पूछना चाह रहा था, जहां तक मुझे ये क्वेश्चन समझ में आया है कि इसमें यह पूछना चाह रहा था जो हार्ड डिस्क में आपकी स्पेस यूज हुई है और जो फ्री हुई है वो कहां पर दिखता है, तो नोटिफिकेशन में नहीं दिखता। और नोटिफिकेशन एरिया कहां पर होता है, जहां पर हमारा टाइम नेटवर्क दिखता है ना, राइट हैंड साइड विंडो के नीचे टास्क बार में, ठीक है, जहां पर टाइम वाइम दिखता है वो नोटिफिकेशन एरिया होता है। वहां पर हार्ड डिस्क रिलेटेड कुछ नहीं दिखता है भाई, क्लियर है। हार्ड डिस्क रिलेटेड दिखता कहां पर है, फाइल एक्सप्लोरर में दिखता है, जहां पर हमें सारी ड्राइव्स दिखती हैं और दिखाता है भाई कितनी ड्राइव हमारी फुल है और कितनी फ्री है, ठीक है। तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। क्लियर है, 14 क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, यूपीआई के द्वारा रुपए लिए जाने को क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है पुल, बी ऑप्शन है पुश, सी ऑप्शन है both A and B, D option है नन ऑफ द अबव। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। तो जी हां, ध्यान रखना सिंपल सा, पुश होगा। जब हम रिक्वेस्ट करेंगे लेने के लिए क्या करेंगे, रुपए हमें लेने हैं और हम किसी को मैसेज सेंड करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे, तो वो पुश कहलाएगा, ठीक है। क्या कहलाएगा, पुश कहलाएगा। क्लियर है। यूपीआई के द्वारा रुपए लिए जाने को क्या कहेंगे, पुश कहलाएगा। कब, जब मैसेज भेजेंगे कि भैया हमें पैसा क्या करो, भेज दो, ठीक है। लेकिन यदि अपने आप आ रहे तो वो पुल कहलाएगा, ठीक है। पुश का मतलब जबरदस्ती मैसेज करना, ठीक है, क्लियर है। फॉर एग्जांपल मैं वीडियो अपलोड करता हूं, रोज आपके पास मैसेज भेज रहा हूं, तो क्या कहलाएगा, पुश कहलाएगा, ठीक है। तो यूपीआई के द्वारा यदि रिक्वेस्ट कर रहे हैं पैसे के लिए तो किसके अंतर्गत आएगा, पुश के अंतर्गत आएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, ई वॉलेट डिजिटल वॉलेट है, ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। तो जी हां, बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछा था, तो ये राइट आंसर क्या होगा इसका, जस्ट अ मिनट, यहां ट्रू होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा हमारा, ये ट्रू होगा। क्लियर है, क्या होगा, ये ट्रू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, दो बार 16 16 पढ़ गया, चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इंप्रेस में टेक्स्ट बॉक्स में अधिक लिखने पर अपने आप लिखने पर टेक्स्ट अपने आप छोटा हो जाता है। ए ऑप्शन है फॉल्स, बी ऑप्शन है ट्रू। ये भी अच्छा क्वेश्चन पूछा था और इसका राइट आंसर क्या होगा? ट्रू होगा। समझिएगा, इंप्रेस हो चाहे आपका पावर पॉइंट हो, समझिएगा जो वहां पर टेक्स्ट बॉक्स में ही लिखते हैं। सिंपल सा ध्यान रखना, टेक्स्ट बॉक्स में ही क्या किया जाता है, लिखा जाता है। स्लाइड में दो टेक्स्ट बॉक्स होते हैं या उससे ज्यादा आप इंसर्ट करना चाहें तो कर सकते हैं, या डिलीट करना चाहें टेक्स्ट बॉक्स को तो डिलीट भी कर सकते हैं। लेकिन जब टेक्स्ट बॉक्स में हम एक से ज्यादा लाइन लिखते हैं, एक दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, छह लाइन, तो जैसे लाइंस बढ़ती जाएंगी ना, टेक्स्ट का साइज ऑटोमेटिक छोटा होता जाएगा, इसीलिए क्या होगा, ट्रू होगा। Next question number 17, ISP stands for A option internet service provider, B option intranet service provider, C option internal service provider, D option none of the above. बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया, याद कर लीजिएगा। फुल फॉर्म होगा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। क्लियर है? Next question number 18, BCC stands for A option blind carbon copy, B option black carbon copy, C option bank carbon copy, D option none of the above. तो जी हां, इसका राइट आंसर होगा ब्लाइंड कार्बन कॉपी, बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, ट्विटर पर 280 कैरेक्टर्स का ट्वीट कर सकते हैं, तो जी हां बिल्कुल ट्रू है, ये भी बहुत बार पूछा गया है, आज के एग्जाम में फिर आया था। राइट आंसर क्या होगा? ट्रू। याद रखना 280 कैरेक्टर्स का हम ट्वीट कर सकते हैं। पहले इसकी क्या थी भाई, 140 थी, अब क्या है 280। क्लियर है? अब क्या है 280 आपको लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, 2000 रुपीस की नोट पर कौन सा मोटिव होता है? A option Mangalyaan, B option Sanchi Stupa, C option Hampi with chariot, D option none of the above. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। एक बात मैं यहां पर और बता दूं कि आप नोट से रिलेटेड थोड़ा पढ़ लीजिएगा, एक दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहे हैं, पहली चीज क्लियर है। और ये जो क्वेश्चन है मैं बता दे रहा हूं, 200 की नोट पर कौन सा मोटिव होता है ये आप बताओगे कमेंट में। 200 की नोट पर मोटिव क्या होता है ये आप कमेंट में बताओगे, ठीक है। 200 की नोट पर मोटिव क्या होता है किस पे बताओगे, कमेंट में बताओगे। और 2000 की नोट पर क्या होता है, मंगलयान होता है। 2000 रुपीस की नोट पर जो मोटिव होता है वो क्या होता है, मंगलयान होता है। क्लियर है? तो ये थे आज के एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन जो स्टूडेंट्स ने मुझे भेजे थे। कल जिन स्टूडेंट्स का एग्जाम है ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन भेजिए जिससे और भी स्टूडेंट्स की हेल्प हो सके। और जिनका कल एग्जाम है उनके लिए बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक है कि आप अच्छे से पेपर करके आइएगा, 100 में 100 क्वेश्चन करिएगा, एक भी क्वेश्चन मिस मत करिएगा, छोड़िएगा नहीं। क्लियर है? तो मिलते हैं कल शाम 7:30 बजे कल के Paper Analysis के साथ। Good bye.